मित्रों चे मातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में चे मातादी चरू लिखे मातारानी आप सभी का कल्यार करेंगे मित्रों वर्स 2023 में तुलसी विबाह कब है जानिये सही तीनव तारिक क्या है पूजा का सुप मुहुरत कब है पूजा विधी क्या है और द्वतियाति थी कब सुरू होगी कब समाप्त होगी चानिंग इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपसे करेंगे और जादे से जादे सेयर करेंगे मित्रों हर वर्स कार्तिक मास के सुक्ल पक्ष की एकादसी तिथी को तुलसी विबाह किया जाता है और इसे दिव उठनी एकादसी के नाम से भी जाना जाता है इस दिन तुलसी और भगवान विश्डू स्वरूप साली ग्राम का बिबाह किया जाता है ऐसी माननेता है कि इस दिन भगवान विश्रू च्यार माह के निद्रा के बाद जागते हैं और इनके साथ ही सारे सुभकार्य जैसे बिबाह मुंडन ग्रीह प्रवेश आदि खुल जाते हैं और दिव उठनी एक अदसी से ही चतुर मास की समाप्ति भी होती है इसकी बाद तुलसी ओ साली ग्राम का विबाह संपन किया जाता है सास्त्रों की अनुसार तुलसी और सालिग्राम का विबा कराने से पूरे फल की प्राप्ति होती है और दामपत्य जीवन में प्रेम बना रहता है और पूरे विधी विधान के साथ तुलसी विबा संपन कराने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और भगवान विश्डू की कृपा से उनकी समस्त मनुकामनाई पूर होती हैं और भगवान विश्डू की कृपा उस पर सदा बनी रहती है मित्रू अब तुलसी विवा करने की बिधी को भी चान लेते हैं जो इस प्रकार है मित्रू तुलसी विवा करने से पहले इस नान आधी करने के बाद एक चौकी पर तुलसी का पौधा और दूसरी चौकी पर साली ग्राम को इस्थापित करें और इनके बगल में एक जल से भरा कलस रखें और उसकी उपर आम के पांच पत्ते रखें और तुलसी के गमले में गेरू लगाकर घी का दिपक जलाएं। इसके बाद तुलसी और साली ग्राम पर गंगा जल का छिड़काव करें। और रोली चंदन का टीका लगाएं। और तुलसी के गमले में ही गन्ने से मंडब बनाएं। इसके बाद तुलसी को सुहाक का प्रतीक मानकर उन पर लाल चूनरी उड़ाएं। और गमले में साड़ी लपेट कर चूड़ी चड़ाएं। और उनका दुल्हन की तरह सिंगार करें। इसके बाद साली ग्राम को चोंकी समीत हाथ में लेकर तुलसी की साथ बार परिक्रमा करें। इसके बाद आरती करें। और तुलसी विबा संपन्न होने की बाद सभी लोगों को प्रसाद बात कर पूजा समाप्त करें। मित्रों अब पूजा करने का सुब महूरत को भी चान लेते हैं। जो इस प्रकार है। मित्रों अब आपको बता दें की वर्ष तुहजार तेईस में तुलसी विबा 24 नवंबर दिन सुक्रवार को किया जाएगा। एक आदासी तिथी प्रारंब होगी 22 नवंबर तुहजार तेईस को दो पहर ग्यार बजी। एक आदासी तिथी समाप्त होगी 23 नवंबर तुहजार तेईस को सुब नव बचका एक मिनट पर। 22 तिथी सुरू होगी 23 नवंबर 2023 को रात 9 बचकार 1 मिनट पर 22 तिथी समाप्त होगी 24 नवंबर 2023 को साम 7 बचकार 6 मिनट पर